हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम पढ़ने वाले हैं मापन से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण One Liner प्रश्नोत्तरी, जिसमें हम मापन में जो भी भौतिक राशियाँ आती हैं उनके बारे में आज हम जानेंगे, वो भी विस्तार से। ये प्रतियोगी परीक्षा वर्ग एक और दो के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसमें हम सबसे पहले जानते हैं भौतिक राशियों के बारे में। तो भौतिक राशि क्या होती हैं? भौतिक राशि ऐसी सभी राशियाँ जिन्हें एक नियत संख्या द्वारा व्यक्त किया जा सकता है तथा प्रत्यक्ष रूप से मापा जा सकता है। भौतिक राशियाँ मतलब फिजिकल क्वांटिटीज कहलाती हैं। उदाहरण के लिए हम बल, दूरी, ताप आदि को कह सकते हैं। अब हम जानते हैं भौतिक राशियों के प्रकार के बारे में। तो अब हम जानते हैं भौतिक राशियों के बारे में। इसमें हम सबसे पहले जानते हैं मूल राशियों के बारे में कि भौतिक मूल राशि क्या होती है, मतलब फंडामेंटल क्वांटिटीज। ऐसी भौतिक राशियाँ जो अन्य राशियों पर निर्भर नहीं होती हैं मूल राशियाँ कहलाती हैं। उदाहरण के लिए हम द्रव्यमान, लंबाई, समय, ताप, ज्योति तीव्रता, विद्युत धारा तथा पदार्थ की मात्रा को हम मूल राशि कह सकते हैं। नेक्स्ट हम जाते जानते हैं व्युत्पन्न राशि के बारे में, मतलब डिराइव्ड क्वांटिटीज। ऐसी भौतिक राशियाँ जो मूल राशियों पर निर्भर होती हैं एवं मूल राशियों की सहायता से व्युत्पन्न की जा सकती हैं, व्युत्पन्न राशियाँ कहलाती हैं। उदाहरण के लिए हम क्षेत्रफल, आयतन, दाब तथा घनत्व आदि को व्युत्पन्न राशियाँ कह सकते हैं। व्युत्पन्न राशियाँ प्राप्त करने की विधि को एक उदाहरण द्वारा समझा जा सकता है। इसे समझने के लिए आयतन का प्रयोग करते हैं, जैसे आयतन बराबर लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई, लंबाई गुणित लंबाई गुणित लंबाई। आयतन का आयतन को हम लंबाई के क्यू से इसे डोनेट करते हैं। उपरोक्त सूत्र से ज्ञात होता है कि व्युत्पन्न राशि आयतन को मूल राशि लंबाई की सहायता से प्राप्त किया जा सकता है। नेक्स्ट हम जानेंगे पूरक राशियों के बारे में, मतलब सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज। मूल राशियों तथा व्युत्पन्न राशियों के अतिरिक्त दो अन्य भौतिक राशियां भी होती हैं जिन्हें पूरक राशियां कहते हैं। उदाहरण के लिए समतल कोण तथा घन कोण आदि।
इन राशियों को दिशा तथा परिमाण के आधार पर निम्न भागों में विभाजित किया जाता है: अदिश राशियाँ और सदिश राशियाँ। अदिश राशियाँ स्केलर क्वांटिटीज ऐसी भौतिक राशियाँ हैं जिन्हें व्यक्त करने हेतु केवल परिमाण मतलब मैग्नीट्यूड की आवश्यकता होती है, दिशा की नहीं, उन्हें अदिश राशियाँ कहते हैं। उदाहरण के लिए द्रव्यमान, लंबाई, समय, चाल आदि, ये सब अदिश राशियाँ हैं। अब सदिश राशि, सदिश राशि मतलब वेक्टर क्वांटिटीज। ऐसी भौतिक राशियाँ जिन्हें व्यक्त करने हेतु दिशा तथा परिमाण दोनों की आवश्यकता होती है, उन्हें सदिश राशियाँ कहते हैं। उदाहरण के लिए विस्थापन, वेग, त्वरण आदि। अब हम पढ़ेंगे भौतिक राशियों का मापन। अब भौतिक राशियों का मापन कैसे किया जाता है, तो किसी भौतिक राशि के मापन के लिए हम दो तथ्यों की आवश्यकता होती है जो निम्न है। सबसे पहले तो मानक मात्रक, दूसरा संख्यात्मक मान। अब मानक मात्रक मतलब स्टैंडर्ड यूनिट जो होता है, जिस भौतिक राशि को हमें मापन ज्ञान करना पड़ता है ना, उसकी एक निश्चित मात्रा को मानक मात्रक कहते हैं। उदाहरण के लिए हम लंबाई का मात्रक मीटर तथा द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम आदि इससे समझ सकते हैं। मानक मात्रक पूर्णतः परिभाषित, सुस्पष्ट, सरलता से पुनः प्राप्त तथा अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त होना चाहिए। अब नेक्स्ट हम इसी में पढ़ते हैं संख्यात्मक मान मतलब न्यूमेरिकल वैल्यू। यह भौतिक राशियों के परिमाण को व्यक्त करता है। यह दर्शाता है कि भौतिक राशि के परिमाण में उसका मात्रक कितनी बार सम्मिलित है। जैसे छात्र का द्रव्यमान 40 किलोग्राम है, इसका अर्थ है कि छात्र का द्रव्यमान मानक मात्रक 40 किलोग्राम से 40 गुना है।